नमस्कार में उप्रिया बिहर नियूज में आपका स्वागत है बिहार लोग सेवा आयो की सरसथवी पीटी परिक्षा सालोबाद आयो जित हुई जोसे अभ्यर्थियों के चेहरे पर परिक्षा हॉल में खुसने से पहले काफी रोनक भी थी लेकिन जैसे ही अभ्यर्थि परिक्षा दे कर बाहर निकले और परिक्षा में आए प्रश्णों से खुश दिखाई दे रहे थे किसी बीच खबर आई की परिक्षा पत्र पहले से ही लीक था हाला कि जिन अभ्यर्थियों की परिक्षा अच्छी गई थी वो तो मना रहे थे कि ऐसा ना हो लेकिन इस खबर के पुष्टी हुई और तुरंथ ही परिक्षा रदगर दिया गया जिसके बाद ही बीपेसी और बिहार सरकार दोनों ही सवालों के कट घरे में है जिसके बाद ही अब आयोग की तरफ से साज़ा की गई ज्यानकारी के अनुसार बिहार लोक सेवा आयोग की आगामी परिक्षाएं नीजी महाविद्यारेों में आयोजित किसी भी हाल में नहीं की जाएगी अब आयोग ने प्रशिजग्यप्ती जारी कर बताया कि किसी भी स्तर्व की परिक्षा के लिए भविश में नीजी कॉलेजों को परिक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा इसके साथ ही स्वच्छ छवी वाले पदाधिकारियों को ही दंडाधिकारी और परिक्षाकारे में प्रतिन्युक्त किया जा सकेगा सभी जिलाधिकारियों को इसको लेकर पत्र भी जारी कर दिया गया है पत्र के अनुसार जिलाधिकारी उन्ही सिक्षन संस्थानों को केंद्र के लिए चनहित करने का काम करेंगे जिन पर किसी भी स्तर के परिक्षा के दौरान अनिम्तता का आरोप नहीं है सिक्षन संस्थानों में बांडरी दुरुस्त और उचाई मानक के अनुसार हो क्योंकि हाली में हुए पेपर लीक मामले के बाद ऐसी खबरे आई कि आयोग के अधिकारियों ने बताया है कि जाज के दौरान कुछ केंद्रों में अन्यम्तता की शिकायत मिली है जिसे ध्यान में रखते वे उक्तनिर्देश जारी किया गया है मालूम हो कि रविवार को आयोजित BPSC की सरसथवी PT परिक्षा के पेपर लीक होने के बाद लगातार कारवाई चल रही है पेपर लीक मामले में आर्थिक अप्राध हिकाई की टीम मास्टर माइंड तक पहुँचने में रगी है इस मामले में भोजपूर के बढ़हरा के प्र लगातार उठ रही है क्योंकि विपक्ष का आरोप है कि विहार में पेपर लीक के मामले आम है और हुआ भी ऐसा ही है विहार में कई कॉम्पेटिटिव एक्जायम के पेपर एन मौके पर लीक हो गये है जिसमें सिक्षा विभाग के अंदर की उदासीनता उजागर हुई है VPSC जैसे बड़ी परिक्षाओं का प्रशन पत्र लीक हो जाना सिक्षा विभाग की तरफ से लिये जाने वाले हर परिक्षा पर उंगले उठाता है क्योंकि अगर इतनी बड़ी परिक्षा में धांदली हो सकती है तो मैल्ट्रिक और इंटर की परिक्षा तो इसके सामने बिहार सरकार सवालों की घेरे में रही है वहीं प्रश्म पत्रों के लीक होने के मामले के बाद अब चात्रों के भविशे पर भी सवाल उचना लाजमी है हाला कि परिक्षा के आयोजन में किये गए इस बदलाव के बाद आगे होने वाली परिक्षाओं कैसे आयोजित होती है ये देखने वाली बात होगी इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवार